चावल और आलू का नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप चावल लिया है। चावल को मैंने दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। चावल जो हम लोग नॉर्मली डेली घर में खाते हैं, वही वाला मैंने चावल लिया है। और इसको अब हम पीस लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के, बिल्कुल बारीक पीसना है इसको। मैंने यहाँ पे दो से तीन उबले हुए आलू लिए हैं और आलूओं को मैंने ग्रेट कर लिया है। आलूओं को बिल्कुल अच्छे तरीके से ग्रेट करना है, इसमें एक भी गुठली नहीं रहनी चाहिए। आप चाहो तो इसे मैश भी कर सकते हो। ये मैंने जो चावल पीस के रखा है उसको इसमें डाल देंगे। देखिए बिल्कुल ऐसा ही रहना चाहिए चावल लिक्विड फॉर्म में। और बिल्कुल एकदम बारीक रहना चाहिए, बिल्कुल भी दरदरा नहीं रहना चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलूओं में इसको। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अभी थोड़ा सा ये गाढ़ा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। बहुत ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, इसका जो बैटर है वो गाढ़ा ही रहता है। देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आलू में भी गुठली वगैरह होगी तो वो ख़त्म हो जाएगा। अभी हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मैं ऐड करूँगी सबसे पहले हाफ़ टी स्पून जीरा, साबुत जीरा डाल देंगे। वन फोर टी स्पून डालेंगे black pepper powder. Half teaspoon डालूँगी मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स, आप इसकी जगह पे ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं। वन फोर टी स्पून डालूँगी Baking soda. नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें डालेंगे half teaspoon ginger garlic paste. मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है जिसको बिल्कुल बारीक कट कर लिया है, फ्रेश हरा धनिया लिया है उसे बिल्कुल बारीक कट कर लिया है, वो भी डाल देंगे इसमें। आप चाहे तो यहाँ पे गाजर भी डाल सकते हैं ग्रेट करके। अगर आप गाजर डालें उसे तो उसे ग्रेट करके डालें, न कि कट करके। आप सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। पानी का यूज़ नहीं करेंगे, ऐसे मिक्स कर लेंगे इसे। पानी अब नहीं डालना है हमें इसमें। मैंने यहाँ पे इस तरीके का पॉलीथीन बैग लिया है, ये बहुत ही आसानी से सबको अपने घरों में मिल जाएगा इस तरीके का बैग। अगर इस तरीके का ना मिले तो अगर आपके घर दूध का पैकेट आता है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकती हैं। अब सारा जो बैटर है इस पॉलीथीन में डाल देंगे।
मैंने सारा जो बैटर था उसको मैंने पॉलीथीन बैग में डाल लिया है। अब इसको हम अच्छे से टाइट बंद कर देंगे। इस तरीके से इसमें गांठ लगाएँगे, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल वैसा ही करना है। देखिए इस तरीके से इसको बंद कर देंगे। ये देखिए हमने जो पॉलीथीन बैग लिया है उसके कॉर्नर में हम कट का निशान लगाएँगे। अगर आप इस नाश्ते को थोड़ा सा मोटा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें बड़ा कट का निशान लगाएँ। अगर आप इसे पतला बनाना चाहते हैं तो थोड़ा छोटा कट का निशान लगाएँ। मैं इसको थोड़ा सा मोटा मोटा बनाऊँगी, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा बड़ा कट का निशान लगाया है। ये देखिए इस तरीके से कैंची की हेल्प से इसको कट कर देंगे कॉर्नर में इसके इस तरीके से। ये देखिए मैंने यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। अब देखिए जिस तरीके से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ उसी तरीके से आपको करना है, बनाना है। मैं यहाँ पे इसे लंबा लंबा बना रही हूँ, आप चाहो तो इसे गोल गोल भी बना सकते हो। ये देखिए इस तरीके से इसको बना लेंगे, डालते जाएँगे Oil में। और गैस का जो फ्लेम है वो बहुत ज़्यादा लो नहीं रहेगा, बहुत ज़्यादा हाई नहीं रहेगा, मीडियम टू हाई के बीच में रखेंगे गैस का फ्लेम। ये देखिए जहाँ जहाँ स्पेस रहेगा मैं वहाँ वहाँ पे इसको डाल दूँगी, इस तरीके से फैला दूँगी। एक मिनट के बाद फिर हम इसको पलटेंगे, जब नीचे से कलर इसका चेंज हो जाएगा हल्का सा, तो फिर इसके बाद हम इसे पलटना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से स्पून की हेल्प से मैं इसको पलट दूँगी। और अभी गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम ही रखेंगे। ये देखिए इसको ऐसे ही अलट पलट के हमें इसको फ्राई करना है जब तक कि अच्छे से ये क्रिस्पी ना हो जाए। ऐसे इसको चलाते रहेंगे बीच बीच में। ये देखिए हमारा जो ये नाश्ता है वो बन के रेडी हो गया है, बहुत अच्छे तरीके से ये क्रिस्पी हो गया है। और इसको फ्राई करने में टोटल तीन से चार मिनट लग जाते हैं। अब इसको निकाल लेंगे। इसी तरीके से बाकी का जो नाश्ता है उसे भी बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम बनाएंगे। थोड़ा इसको मोटा मोटा ही बनाएंगे क्योंकि अगर ये मोटा मोटा रहेगा तो ये अच्छे से फूलेगा और अच्छे तरीके से क्रिस्पी होगा। अगर आप इसे ज़्यादा पतला कर देंगे तो ये क्रिस्पी नहीं होगा, फूलेगा नहीं अच्छे से। तो जहाँ जहाँ स्पेस दिख रहा है मुझे, मैं वहाँ वहाँ इसे डाल दूँगी इस तरीके से। बहुत ही आराम से बन जाता है नाश्ता और बहुत ही आसान होता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा ही टेस्टी होता है, बहुत ही अलग इसका टेस्ट होता है। ये देखिए इसी तरीके से मैं बना लूँगी पूरा। और मीडियम और हाई फ्लेम के बीच में इसे फ्राई करेंगे, लो फ्लेम नहीं करेंगे।
ये देखिए अच्छे तरीके से ये फूल गया है, तब इसको पलट लेंगे, पलट के दूसरे साइड से भी इसको फ्राई करेंगे। और आप इस नाश्ते को सर्दियों के मौसम में बनाइए, गर्मा गर्म बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। सभी को पलट देंगे, पलट के दूसरे साइड से भी इसको फ्राई करेंगे इसी तरीके से। ये देखिए इसको ऐसे ही पलटते पलटते हम तीन से चार मिनट में इसको फ्राई करेंगे। और फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी Recipe पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। और ये देखिए हमारा जो ये नाश्ता है ये भी बन के रेडी हो गया है, बहुत अच्छे तरीके से क्रिस्पी हो गया, अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसको निकाल लेंगे टिश्यू पेपर पे। और आप इस नाश्ते को सॉस के साथ खा सकते हैं या फिर चटनी के साथ भी खा सकते हैं। आप जिसके साथ भी खाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, बहुत ही ज़्यादा ही क्रिस्पी होता है। आप लोगों को ये Recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आप लाइक करते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल बटन को ज़रूर दबाइएगा। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।